हजार से ज्यादा लड़कियों के साथ यौन शोषण, नाम पर 38 मुकदमे और अंडरवर्ल्ड के साथ ताल्लुक होने के बाद भी क्यों बृजभूषण को कोर्ट से कर दिया जाता है बरी? आखिर किसका हाथ है बृजभूषण के पीछे, जो खुलेआम इंटरव्यू में कत्ल की बात कबूलने के बाद भी नहीं हुई उन पर कोई कार्रवाई? नरेंद्र मोदी के बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ वाले देश में किस तरह से बृजभूषण ने किया देश की बेटियों का शोषण? योगी आदित्यनाथ का वो नारा कि माफिया को मिलाएंगे मिट्टी में, क्या बृजभूषण नहीं आते भाजपा की माफिया की सूची में? पिछले 5 दिनों से सड़कों पर सो रहे देश के रेसलर्स और फुटबॉलर्स की नहीं सुनी जा रही पुकार, क्यों बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर रही सरकार? कौन है ये बृजभूषण शरण सिंह? क्यों बैठे हैं रेसलर्स एहतजाज में सड़कों पर? क्यों इन पर कोई कार्रवाई नहीं की जा रही? कैसे इतने बेबाक होकर हर मुकदमे से बृजभूषण हो जाते हैं बरी? आइए आपको बताते हैं। महिला पहलवानों के बृजभूषण पर लगाए गए इल्जामों से पहले आपको बृजभूषण की आज तक की रही जिंदगी के बारे में बताते हैं। बृजभूषण शरण सिंह, इस एक नाम को कई टुकड़ों में बांटकर बृजभूषण को समझा जा सकता है। बृजभूषण की गुंडई ऐसी कि सरेआम एसपी ऑफिस में जाकर एसपी पर पिस्तौल तान दी। राजनीति में भी ऐसा दबदबा कि लगातार 6 बार के सांसद रह चुके। कारोबार इतना फैला हुआ कि 50 से भी ज्यादा स्कूलों के मालिक हैं। असर ऐसा कि पार्टी लाइन से बाहर जाकर भी बयानबाजी कर देते हैं। बेबाक इतने कि बिना किसी डर के खुलेआम कैमरा के सामने कत्ल करने की बात कबूलते हैं। और प्रभाव ऐसा कि 11 साल से रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष हैं। बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ एक बार फिर से देश के कई नामी पहलवान दिल्ली के जंतर मंतर पर एहतजाज कर रहे हैं। 8 पहलवान उनके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गए और कोर्ट में बृजभूषण के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने की मांग की। बृजभूषण पर लगे अभी के इल्जामों को बताने से पहले आपको बताते हैं उनकी पूरी कहानी। उत्तर प्रदेश के गोंडा जिले में रहने वाले बृजभूषण सिंह, जिनका जन्म 1957 में हुआ और राजनीति में इन्हें शुरू से ही काफी दिलचस्पी थी। इन्हें लेकर ये भी खबरें हैं कि अपने कॉलेज में इन्होंने हैंड ग्रेनेड चला दिया था, जिसको लेकर वो काफी चर्चाओं में रहे थे। लेकिन 1987 में गना डायरेक्टरी के चुनाव में जब बृजभूषण ने नॉमिनेशन भर दिया तो उसको लेकर उन्हें एसपी ने अपने दफ्तर बुलाया था। इसके बाद एसपी ने उन्हें धमकाकर नॉमिनेशन वापस लेने को कहा, जिसके बदले में बृजभूषण ने उन पर पिस्तौल तान दी और खबरों के अनुसार बृजभूषण ने उन पर गोलियां भी दाग दी थी। इसको लेकर उन पर कोई कार्रवाई नहीं हुई, जिसके बाद बृजभूषण वो चुनाव जीते और इतना ही नहीं, आज तक बृजभूषण लगातार 6 बार विधानसभा के सदस्य बने हैं। वहीं 1952 में बाबरी मस्जिद में हमले पर जिन्हें 40 लोगों को गिरफ्तार किया गया था, उनमें से एक बृजभूषण भी थे। हालांकि बृजभूषण ने खुद ये बात कबूली थी कि बाबरी मस्जिद पर हमले के लिए जो लोग चढ़े थे उनके पास कोई सामान नहीं था, तो पास में कृष्णा गोयल का काम चल रहा था, जहां स्टोर रूम तोड़कर बृजभूषण ने गैंती फेरुआ निकालकर बाबरी मस्जिद पर चढ़े लोगों को पहुंचाया था और वो सब कुछ सुनिश्चित करने के लिए रात 10 बजे तक वहां रहे। इस मामले में प्राइम सस्पेक्ट होने के बावजूद भी 2020 में सुप्रीम कोर्ट की तरफ से उन्हें क्लीन चिट दे दी गई थी।
1952 में बृजभूषण सिंह अंडरवर्ल्ड के साथ ताल्लुकात के मामले में टाडा के तहत जेल गए थे। उन पर यह आरोप था कि वो फोन पर दाऊद इब्राहिम से बात करते हैं और उन्हें मदद भी करते हैं। वहीं जेल में रहते हुए उनकी बीवी केतकी देवी चुनाव के लिए खड़ी हुई और उन्होंने कांग्रेस को 80,000 वोटों से हरा दिया था, जिसके बाद उन्हें 1999 में बरी कर दिया गया। वहीं 2022 में the Lallantop को दिए गए इंटरव्यू में बृजभूषण सिंह ने खुद ये बात कबूली कि उनसे एक कत्ल हुआ है। उन्होंने कहा कि चाहे लोग कुछ भी कहें, लेकिन उनसे एक कत्ल हुआ है। उनका कहना था कि उनके दोस्त रविंदर सिंह पर जिस इंसान ने गोली चलाई थी, उसकी पीठ पर पिस्तल से वार उन्होंने ही किया था। जहां उनका ये बयान सोशल मीडिया पर काफी चर्चाओं में आया, वहीं इस बयान पर किसी तरह से कोई कार्रवाई नहीं की गई। मार्च 2023 तक बृजभूषण के खिलाफ डकैती, लोक सेवकों को नुकसान पहुंचाना, गैरकानूनी तरीके से हथियार रखना और यहां तक कि अटेम्प्ट टू मर्डर के मामलों में 40 FIRs दर्ज की गई हैं। बृजभूषण पिछले 11 साल से रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष हैं। वहीं उन्हें जिस मुद्दे ने फिर से चर्चाओं में लाया है वो पहलवानों का ही है। आपको बता दें तो अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी और ओलंपियंस के एकजुट, जिसमें विनेश फोगाट और साक्षी मलिक भी शामिल हैं, वो सभी आज पिछले 5 दिनों से दिल्ली के जंतर मंतर में धरने पर बैठे हुए हैं, क्योंकि इनका कहना है कि बृजभूषण ने कई महिला पहलवानों के साथ सेक्सुअल हरासमेंट यानी कि जिनसी हरासा किया है, जिसके लिए वो बृजभूषण को अपने ओहदे से इस्तीफे के साथ साथ उन्हें जेल भेजने की मांग कर रहे हैं। महिला पहलवानों का कहना है कि बृजभूषण ने आज तक 1000 से ज्यादा लड़कियों का यौन शोषण किया है। उन्होंने कहा कि पहले बृजभूषण महिलाओं के साथ हरासा करते हैं, उसके बाद उन्हें धमकाते हैं। वहीं महिला पहलवानों के समर्थन में सभी पहलवान और फुटबॉलर सड़कों पर धरने के लिए आ गए और पिछले 5 दिनों से वो फुटपाथ पर ही सो रहे हैं। वहीं उनकी इस पुकार को सुना नहीं जा रहा। दिल्ली पुलिस ने बृजभूषण के खिलाफ FIR भी दर्ज नहीं की थी। सरकार की तरफ से भी उन्हें कोई आश्वासन नहीं दिया गया। इस विरोध के बाद इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की अध्यक्ष PT Usha का कहना है कि सेक्सुअल हरासमेंट के लिए IOA में एक कमेटी बनाई जाती है, तो पहलवानों को सड़कों पर जाने से पहले उनके पास आना चाहिए था। PT Usha के इस बयान के बाद सड़कों पर बैठी महिला पहलवानों को विपक्ष का काफी समर्थन मिलने लग गया। कांग्रेस पार्टी की लीडर प्रियंका गांधी सभी पहलवानों से मिलने गई और उन्होंने उनके इंसाफ की मांग की। कई बड़े खिलाड़ी भी महिला पहलवानों के समर्थन में आए। वहीं जब इस मामले को 8 महिला पहलवान सुप्रीम कोर्ट में लेकर गई तो सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में दिल्ली पुलिस से जवाब मांगा, तो दिल्ली पुलिस ने उनसे कहा कि वो जल्द ही बृजभूषण के खिलाफ FIR दर्ज करेंगे, जो कि उन्होंने पॉक्सो एक्ट के तहत कर भी दी। लेकिन इसको लेकर भी महिला पहलवानों का कहना है कि दिल्ली पुलिस की FIR का भरोसा ना किया जाए, उन्हें बस सुप्रीम कोर्ट से ही इंसाफ दिलाया जाए और बृजभूषण के WFI से उनके संसद से इस्तीफे के साथ साथ उन्हें जेल भेजा जाए। इतना ही नहीं, पहलवानों का ये भी कहना है कि जो सबूत उनके पास हैं बृजभूषण के खिलाफ वो दिल्ली पुलिस को नहीं देंगे, वो उन सभी सबूतों को सुप्रीम कोर्ट में पेश करेंगे। उनका कहना है कि उनके पास एक 16 साल की नाबालिग पहलवान भी है जिसके साथ बृजभूषण ने यौन शोषण किया था, जिसने बाद में जाकर देश के लिए गोल्ड भी लाया। उनका कहना है कि वो अभी उस सबूत को सामने नहीं लाएंगे, वो सबसे आखिर में बाहर लाया जाएगा।
इस मामले पर बृजभूषण का बयान भी सामने आया, जहां उनका कहना है कि वो WFI के अध्यक्ष के ओहदे से इस्तीफा दे देंगे, लेकिन वो अपराधी बनकर इस्तीफा नहीं देंगे। उन्होंने कहा कि ये सभी पहलवान घर चले जाएं, उसके बाद वो इस्तीफा डाल देंगे। वहीं इस मामले को लेकर विश्लेषकों ने कई सवाल उठाए। विश्लेषकों का कहना है कि आखिर क्यों इस मामले में सरकार की तरफ से कोई कार्रवाई नहीं की जा रही। क्या जो उत्तर प्रदेश में अतीक अहमद और अशरफ अहमद के वक्त माफियाज को खत्म करने का भाजपा का नारा था, वो महिला पहलवानों के लिए दरिंदे बन चुके बृजभूषण पर लागू नहीं होता? क्या जिस तरह से पहले के मामलों में बृजभूषण बरी हो गए, वैसे ही इस बार भी बरी हो जाएंगे और देश की बेटियों को इंसाफ नहीं मिलेगा? Bureau report, News Insider.